हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एपिसोड 16 की शुरुआत में लूजिशिंग टिंगडिंग को कहता है कि मेरी फीलिंग्स टिंगशिन के लिए तुम्हारे भाई से डिफरेंट हैं। ये कहकर लूजिशिंग अपनी कार का दरवाजा बंद कर लेता है। अब हुआन भी वापस अपने घर जा रही होती है तो दोंगी इसको कहता है कि मैं तुम्हें घर तक राइड दे देता हूँ, तो हुआन भी इससे राइड लेने के लिए मान जाती है। दूसरी तरफ टिंगू जब टिंगशिन को खाना खिला रहा होता है तो टिंगशिन कहती है कि दोंगी बता रहा था कि तुमने इस केस के लिए लॉयर हायर कर लिया है, तो टिंगू कहता है कि हाँ, अब ऑफिशियली ये केस पुलिस हैंडल कर रही है। अब दोंगी हुआन से कहता है कि क्या तुमने कभी अपने ब्रांड को बड़ा करने के बारे में सोचा है? तो हुआन कहती है कि ये सब करने के लिए कनेक्शंस और पैसे चाहिए, क्यों क्या हुआ, तुम मुझ में इन्वेस्टमेंट करने वाले हो? दोंगी कहते हैं कि मेरे अंदर बड़ा ब्रांड बनाने की एबिलिटी नहीं है, लेकिन जहाँ तक बात रही कनेक्शंस की तो वो मेरे काफी हैं। अब टिंगू जब टिंगशिन को फ्रूट खिला रहा होता है तो टिंगशिन कहती है कि मैं अभी भी वो सीन लिख रही हूँ जहाँ पर मेन लीड्स एक दूसरे को गुड बाय कहेंगे। एक दूसरे नॉवल के रिव्यूज ने मुझे ये बात याद करवाई है कि मुझे असल में इस एक्सपीरियंस को फील करना चाहिए। टिंगू कहता है कि तुम्हें जल्दी नहीं करनी चाहिए, हम मिलकर कोई ना कोई हल निकाल लेंगे जब तुम ठीक हो जाओगी। अगले दिन टिंगू टिंगशिन को एक पेशेंट से मिलवाने के लिए लेकर आता है। टिंगू बताता है कि 3 साल पहले मैंने केयर ट्रेनिंग में पार्टिसिपेट किया था, तब मुझे कुछ कैंसर पेशेंट्स के बारे में जानने का मौका मिला था। मिस शू भी उन्हीं में से है। मिस शू का कैंसर लास्ट स्टेज पर पहुंच गया है और डॉक्टर्स ने कहा है कि उनके पास सिर्फ 1 महीने का वक्त रह गया है। मिस शू और उनका हस्बैंड एक दूसरे से अलग होने पर काफी ज्यादा दुखी होते हैं और ये सब देखकर टेंशन भी काफी इमोशनल हो जाती है। मिस शू का हस्बैंड उनसे कह रहा होता है कि मेरे पर हमारी वेडिंग फोटो अभी तक उधार है, पैसे बचाने की खातिर हम लोगों ने वेडिंग फोटो ही नहीं ली थी। ये देखने के बाद टेंशन और टिंगू जब बाहर आते हैं तो टेंशन कहती है कि क्या इस कंडीशन में मिस शू हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो सकती हैं? टिंगू कहता है कि उनका हॉस्पिटल में रहना ही ठीक है, लेकिन मैं इस मामले को हैंडल कर लूंगा। और अब टिंगू और टेंशन मिस शू और उनके हस्बैंड की वेडिंग फोटो खिंचवाते हैं। टेंशन मिस शू को फ्लावर्स देती है। मिस शू रोते हुए अपने हस्बैंड को सारी जिंदगी अपनी टेक केयर करने के लिए thanks बोल रही होती हैं। अब जब ये दोनों वापस आ जाते हैं तो टिंगू कहता है कि अब मुझे लगता है कि मुझे स्क्रिप्ट के सीन के बारे में परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। टेंशन कहती है कि आज ये देखने के बाद किसी से अलग होने की मेरी सोच बदल गई है। अब मुझे लगता है कि आप जितना किसी से क्लोज हो जाते हैं तो उससे अलग होना बहुत ही मुश्किल होता है और आपके पास जो भी टाइम बच गया होता है आप उसको ज्यादा अहमियत देकर एंजॉय करते हैं। एक एक पल को सुंदर बनाने के लिए लोग हर मुमकिन चीजों को करते हैं। टिंगू कहते हैं कि अगर हम सेपरेशन से पहले ही अपने टाइम को खुशी से स्पेंड करना सीख जाएं तो हमें अलग होने का डर नहीं रहता। टेंशन कहती है कि आज मुझे तुम्हारे बारे में एक नई बात पता चली है। टिंगू कहते हैं कि मुझसे भी शेयर करो। टेंशन कहती है कि फ्यूचर में मैं भी तुम्हारे साथ वॉलंटियर ट्रेनिंग के लिए जाया करूंगी। टिंगू कहता है कि फिर हमारी डील हो गई है। अगले दिन स्टूडियो में लूजिशिंग अनाउंसमेंट कर रहा होता है कि आज इस फिल्म की स्क्रीन राइटिंग खत्म हो गई है और इसका सारा क्रेडिट हमारे स्क्रीन राइटर्स की मेहनत को जाता है और सब लोग टेंशन और फेंगचेंग के लिए तालियां बजाने लगते हैं।
अब जब ये लोग मीटिंग रूम में आ जाते हैं तो फेंगचेंग तिंगयू से कहने लगता है कि तिंगशिन ने इस सारे टाइम में बहुत मेहनत की है, तो क्यों ना हम आज रात सेलिब्रेट करें। तो तिंगयू कहते हैं कि आज की डिनर की ट्रीट मैं आपको दूंगा। तो तिंगशिन कहती है कि ट्रीट तो मुझे देनी चाहिए और ये फेंगचेंग से कहती है कि मैं टिंगडिंग और दोंगी को भी बुलाऊंगी, तो आप लोग रेस्टोरेंट चूज कर लें। इसके बाद ये सब लोग स्क्रिप्ट के फाइनलाइज होने की खुशी में सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। अब दोंगी आकर तिंगयू से पूछने लगता है कि क्या तुमने तिंगशिन का दिल जीत लिया है? तो तिंगयू कहता है कि मैं अभी भी कोशिश कर रहा हूँ और मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता अगर मुझे थोड़ा सा वक्त और भी लग जाए तो। अब जब ये लोग होटल से बाहर आते हैं तो दोंगी ने काफी ड्रिंक कर ली होती है, असिस्टेंट गाओ इसको लेकर चला जाता है। तिंगयू कहता है कि तुम दोनों को मैं घर छोड़ूंगा, लेकिन तिंगशिन कहती है कि इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं और तिंगडिंग आज रात एक साथ स्पेंड करने वाले हैं। तिंगडिंग तिंगशिन से कहती है कि तुम मुझसे क्यों नहीं पूछ रही कि मैं अपसेट क्यों हूँ? तिंगशिन कहती है कि और क्या वजह होगी, दोंगी फिर से डेट कर रहा है इसीलिए। तिंगडिंग तिंगशिन से कहती है कि मेरे भाई में कोई भी खराबी नहीं है, तो फिर भी तुम उसको डेट क्यों नहीं कर रही? तिंगशिन कहती है कि उसने जब मुझे रिजेक्ट किया था तो उसने कहा था कि हम दोनों एक दूसरे के लिए सूटेबल नहीं है, इसका मतलब ये होता है कि वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। और फिर मैंने अपनी ग्रेस पर गिव अप करके तिंगयू को किस की, अगर शायद वो मुझे उस टाइम पर रोक लेता तो मैं कभी भी उसको छोड़कर ना आती। तिंगडिंग इससे पूछती कि तुमने रिजेक्ट होने के बाद आखिर ऐसा क्यों किया? तिंगशिन कहती है कि उस टाइम पर मैंने ये सोचा कि अगर मैं ऐसा करूंगी तो फिर मेरे पास कोई भी रिग्रेट्स नहीं रहेंगे। तिंगडिंग इस बात को सुनकर काफी कंफ्यूज दिखाई दे रही होती है। अगले दिन तिंगडिंग दोंगी के ऑफिस में आती है। तिंगडिंग दोंगी को किस करने की कोशिश करती है लेकिन ये ऐसा नहीं कर पाती और जाते हुए अपने आप से कहती है कि मैं बहुत ही यूजलेस हूँ, मैं बिल्कुल भी तिंगशिन की तरह नहीं हूँ। ये कहकर तिंगडिंग यहाँ से चली जाती है। दोंगी भी बहुत ज्यादा शौक में होता है कि तिंगडिंग ने ऐसा क्यों किया है। दूसरी तरफ तिंगयू असिस्टेंट गाओ की क्लास ले रहा होता है कि वो दोनों इतने क्लोज क्यों थे। असिस्टेंट गाओ कहता है कि वो दोनों बस क्लोज थे, उनके दरमियान कुछ भी नहीं हुआ। तिंगयू को ये बातें सुनकर गुस्सा आ रहा होता है। ये असिस्टेंट गाओ से पूछता है कि तिंगडिंग कहाँ पर है, तो असिस्टेंट गाओ कहता है कि तिंगडिंग तो यहाँ से चली गई है। तिंगयू कहता है कि फिर तुम जाकर दोंगी को बुला कर लाओ। असिस्टेंट गाओ जाने लगता है तो तिंगयू उसको रोकता है। तिंगयू उसको पूछता है कि क्या उन्होंने वाकई में किस नहीं की, तो असिस्टेंट गाओ कहता है कि हाँ, मैंने बाकी सबसे भी पूछा है। असिस्टेंट गाओ कहता है कि क्या मैं अब जाकर दोंगी को बुलाऊं, तो तिंगयू कहता है कि तुम तिंगडिंग के एजेंट को कॉल करो, कल उसका प्रेस इंटरव्यू है, इसीलिए उसको रिलैक्स रहना चाहिए। ये सुनने के बाद असिस्टेंट गाओ चला जाता है। आज तिंगडिंग की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। जब मेकअप आर्टिस्ट तिंगडिंग का मेकअप कर लेता है तो ये लुजिशिंग को तिंगडिंग का मेकअप दिखाकर पूछता है कि क्या आप मेकअप से सेटिस्फाइड हैं? तो लुजिशिंग तो तिंगडिंग को देखता ही रह जाता है कुछ टाइम के लिए और कहता है कि हाँ, मैं सेटिस्फाइड हूँ। अब ये दोनों एक दूसरे को देख रहे होते हैं तो तिंगशिन कहती है कि तुम दोनों क्या कर रहे हो, प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट होने वाली है। अब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हो जाती है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में तिंगडिंग और तिंगयू से काफी सवाल पूछे जाते हैं। अब एक रिपोर्टर तिंगडिंग से पूछती है कि आखिर जाओ जिया के बजाय आपको क्यों इस फिल्म में कास्ट किया गया है? तिंगडिंग तो इस सवाल का कोई भी जवाब नहीं दे पाती। तो लुजिशिंग कहता है कि तिंगडिंग को पर्सनली मैंने खुद इस रोल के लिए कास्ट किया है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि तिंगडिंग से ज्यादा इस रोल के लिए कोई भी सूटेबल नहीं है। लुजिशिंग कहता है कि मूवी रिलीज होने के बाद जो भी कमेंट्स होंगे मैं उनको पूरे दिल के साथ एक्सेप्ट करूंगा, लेकिन ये समझना कि तिंगडिंग को अपनी फैमिली बैकग्राउंड के कारण ये रोल मिला है तो मुझे लगता है कि एक न्यू कमर के लिए ये अच्छी बात नहीं है। तिंगडिंग को ये देखकर काफी अच्छा लगता है कि लुजिशिंग ने इसे सबके सामने काफी सपोर्ट किया है। अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सरप्राइज गेस्ट को बुलाया जाता है और वो लूचनिंग होती है। अब लूचनिंग से सवाल किया जाता है कि ये रूमर्स हैं कि आप टाइम कंपनी के दो प्रोजेक्ट्स में मेन कैरेक्टर कर रही हैं, तो फिर आज आप इस मूवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्यों आई हैं? लूचनिंग कहने लगती है कि तेंग्यू खुद मुझसे मिलने के लिए सेट पर आया था और मुझे इस मूवी में रोल के लिए कन्विंस किया। तो अब होस्ट तेंग्यू से ऐसा करने का कारण पूछता है तो तेंग्यू कहता है कि ये हमारी स्क्रीन राइटर की विश थी और मैं तो सिर्फ इसी विश को पूरा करना चाहता हूँ। ये सुनकर तेंगशिन को काफी अच्छा लगता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस जब खत्म हो जाती है तो तेंगशिन कहती है कि जब तुम्हारी लूचनिंग के साथ पिक्चर्स ली गई थी तो तुम उस दिन इससे गेस्ट अपीयरेंस के बारे में बात करने के लिए गए थे। तेंग्यू कहता है कि इसको बहुत सारे लोग अपनी फिल्म में कास्ट करना चाहते हैं, अगर मैं इसके फ्री होने का इंतजार करता तो मुझे नहीं लगता कि हम उसको अपनी मूवी के लिए मना पाते। तेंगशिन कहती है कि तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि लूचनिंग ही मेरे काम की इंस्पिरेशन है। तेंग्यू कहता है कि मैंने तुम्हारा नॉवल कई बार पढ़ा है, इसलिए मैं इस बात को फील कर सकता हूँ। अब तेंग डिंग लूजिशिंग के साथ जब वापस जा रही होती है तो ये कहने लगती है कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे इस मूवी की रेपुटेशन अब मेरे हाथ में है। लूजिशिंग कहता है कि तुम इस तरह से भी सोच सकती हो कि तुम्हारे पास टाइम कंपनी और मेरी सपोर्ट है, इसीलिए हम तुम्हें अकेले ही एम्बेरस होने नहीं देंगे। अब तेंगशन तेंग्यू के साथ जब वापस जा रही होती है तो इसको हुआन की कॉल आती है जो उसको अपनी शॉप पर आने के लिए कहती है। इसकी कॉल की आवाज सुनकर ही असिस्टेंट गाओ कार की लोकेशन चेंज कर लेता है। तेंगशन कहती है कि आपको लोकेशन चेंज करने की जरूरत नहीं है, मैं वहाँ पर खुद चली जाऊंगी। तो असिस्टेंट गाओ कहता है कि तेंग्यू भी बिल्कुल फ्री है, वैसे भी उनकी फ्लाइट रात में ही है तो कोई मसला नहीं होगा। तेंगशन ये सुनने के बाद मुस्कुराने लगती है और तेंग्यू को thanks बोलती है। अब तेंगशन हुआन की शॉप में आ जाती है और हुआन इसको बताती है कि मैंने अपनी सीवी जमा करवा दी है कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग के लिए। तेंगशन ये सुनकर हैरान होती है और इससे अचानक ये सब करने का कारण पूछती है तो हुआन इसको बताती है कि जब मैं तुम्हारे घर से वापस आ रही थी तो दोंगी ने मुझसे बात की थी और तब मुझे रियलाइज हुआ कि मुझे अपने डिजाइन को दिखाने के लिए कुछ करना चाहिए और कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग सबसे तेज रास्ता है ये सब करने के लिए। तेंगशन तो बहुत ज्यादा खुश होती है कि भुआन भी इसकी मूवी की टीम के साथ काम करेगी। दूसरी तरफ लूजिशिंग ने कॉस्ट्यूम डिजाइनर्स के इंटरव्यू लेना शुरू कर दिए होते हैं। अब हुआन भी अपना इंटरव्यू देती है और हुआन के इंटरव्यू से फेंगचेंग और लूजिशिंग दोनों ही इम्प्रेस दिखाई दे रहे होते हैं। रात को घर आने के बाद ये तीनों सेलिब्रेट कर रही होती हैं और तेंग डिंग हुआन को मूवी की कॉस्ट्यूम डिजाइनर बनने के लिए कंग्रेट्स कह रही होती है। अब तेंगशन इंटरनेट पर दोंगी और उसकी नई गर्लफ्रेंड के बारे में न्यूज पढ़ रही होती है और ये न्यूज ये हुआन को भी दिखाती है। तो तेंगशन कहती है कि तुम दोनों मुझसे मत छुपाओ, मैं जानती हूँ कि ये न्यूज दोंगी और उसकी गर्लफ्रेंड के बारे में है। तेंगशन इससे पूछती है कि क्या तुम अब उसके बारे में कुछ भी फील नहीं करती हो। अब तेंगडिंग इन दोनों को ऑफिस वाली बात बताने लगती है तो ये दोनों ये सुनकर काफी हैरान हो जाती हैं। तो तेंगडिंग कहती है कि जब भी मैं दोंगी को किसी और लड़की के साथ देखती हूँ तो मैं जेलस हो जाती हूँ, लेकिन मैंने रियलाइज किया है कि ये प्यार नहीं है, मैं बस दोंगी को जाने नहीं देना चाहती। अगर मैं उससे वाकई में प्यार करती होती तो मैं उसको किस कर लेती। हुआन कहती है कि अब चूंकि तुम्हारा क्रश भी खत्म हो चुका है तो इस पर भी हमें सेलिब्रेट करना चाहिए। अब तेंग यू एक लड़की के साथ काम के सिलसिले में बात कर रहा होता है। दोंगी तेंग्यू का वेट कर रहा होता है तो ये तेंग्यू की पिक्चर लेकर तेंगशिन को सेंड कर देता है। ये तस्वीर देखने के बाद तेंगशिन अपने टेडी बियर से ही क्वेश्चंस पूछने लगती है कि तुम किसके साथ हो अभी। साथ ही तेंग्यू का मैसेज आ जाता है जो उसको बता रहा होता है कि मैं घर पर आ चुका हूँ और आज मैंने किसी भी लड़की से काम के अलावा कोई बात नहीं की और मैं कल बिजनेस ट्रिप से वापस आ जाऊंगा। तेंगशिन कहती है कि तुम मुझे हर चीज के बारे में रिपोर्ट क्यों करते हो, ऐसा लगता है कि जैसे तुम मुझसे कुछ छुपाने की कोशिश कर रहे हो। यही बातें कर रही होती है कि इतने में ही तेंग्यू उसको कॉल करता है, लेकिन तेंगशिन इसकी कॉल काट देती है। अब तेंगशिन कॉल उठाती है तो तेंग्यू कहता है कि मैं तुमसे सिर्फ एक ही सवाल करूंगा कि क्या तुम कल मुझे पिक करने के लिए आ सकती हो। तेंगशिन ये सुनने के बाद बाय कहकर कॉल बंद कर देती है। अगले दिन तेंगडिंग लूजिशिंग के साथ सीन की रिहर्सल कर रही होती है। लूजिशिंग इसे कहता है कि तुम प्यार को जैसे भी समझती हो उसको एक्सप्रेस करने की कोशिश करो। तेंगडिंग लूजिशिंग से कहती है कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ और लूजिशिंग भी तेंगडिंग से कहता है कि मुझे लगता है कि मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ। और इसी मोमेंट पर एपिसोड 16 खत्म हो जाती है।